जब भी कुछ मीठा खाने का दिल करे 2 मिनट में ये हेल्दी रेसिपी बनाकर देखना दोस्तों, आपको ज़रूर पसंद आएगी। आप अपने बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में, ब्रेकफास्ट में, डिनर में, स्नैक्स में किसी भी टाइम इसे दे सकते हो। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई में हमें 1 चम्मच देसी घी डालना है। घी को हमें अच्छे तरीके से मेल्ट होने देना है। जब घी मेल्ट हो जाए तो हमें एक तेज़पत्ता, एक छोटी इलायची हमें घी में डाल देनी है। दोनों चीज़ों को हमें घी में तड़कने देना है दोस्तों, ताकि तेज़पत्ता और छोटी इलायची की खुशबू घी में अच्छे से मिल जाए और बहुत ही अच्छे से खुशबू आने लगी है। अब हमें ड्राई फ्रूट्स लेना है। 4 मैंने बादाम, 3 काजू, 6 से 7 पिस्ते लिया है दोस्तों, जिसका हमें एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है और ये पाउडर को हमें घी में ऐड करना है। घी में डालने के बाद इसे हमें लगातार चलाते हुए भून लेनी है। तो क्या है ना दोस्तों, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको खड़ा ड्राई फ्रूट्स पसंद नहीं है, तो आप इस तरीके से उसे पीस कर खिला सकते हो। और यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट्स था वो अच्छे तरीके से भून चुकी है। अब हमें इसके अंदर 2 रोटी शामिल करना है। मैंने ये सुबह की बची हुई रोटी से इसे बनाया है और 1 कप हमें इसमें दूध डालना है। 1 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि जो रोटी है वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी। और ये रोटी को हमें हाथों से तोड़ तोड़ कर दूध में डालना है। तो दोस्तों, अगर आप बची हुई रोटी से इसे बनाते हो, ये रेसिपी बनाते हो तो और भी ज़्यादा ये हेल्दी है, क्योंकि बची हुई रोटी यानी कि बासी रोटी में कार्बोहाइड्रेट और फाइबर की जो मात्रा होती है वो बहुत ही भरपूर होती है, जो हमारे बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है और बच्चों को तो और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। तो आप अगर बची हुई रोटी है तो उससे ज़रूर बनाएं। तो यहाँ पे मैंने इसे इंडक्शन में चढ़ा दिया है और इसे हमें कुक कर लेना है। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे से दूध उबलने लगा है और जो रोटी है वो भी थोड़ी सी सॉफ्ट होने लगी है। जो इसका टेस्ट है दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा क्रीमी क्रीमी और मज़े की है, तो आप ज़रूर इसे ट्राई करना। 2 मिनट में बनने वाली ये रेसिपी है दोस्तों और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। इसमें मैंने सारी जो चीज़ें डाली है वो बहुत ही ज़्यादा हम लोग के लिए फ़ायदेमंद है। यहाँ अब हमें इसके अंदर 1 टीस्पून शुगर ऐड करना है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर डाल सकते हो। आप चीनी की जगह गुड़ भी शामिल कर सकते हो, शहद भी डाल सकते हो, ये आपकी चॉइस है दोस्तों। चीनी ऐड करने के बाद हमें इसे चलाते हुए थोड़ा पका लेना है। फिर से मैंने हाफ कप इसमें दूध ऐड कर दिया है दोस्तों और इसे हमें चलाते हुए 5 मिनट के लिए छोड़ देना है, ताकि ये अच्छे से जो रोटी है वो मिल्क में मिल जाए।
तो ये देखिए दोस्तों, 5 मिनट हो चुका है, रोटी अच्छे तरीके से फूल चुकी है और एकदम क्रीमी क्रीमी सी लग रही है। बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है दोस्तों, तो आप ये ज़रूर ट्राई करना। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और मज़े की बनती है। जो इसका टेस्ट है वो एकदम मीठी पीठा की तरह है, जो हमारी दादी पर दादी बनाती थी और हम लोग बहुत शौक़ से खाते थे। जब भी भूख लगे और जब भी मीठा खाने का दिल करे तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और मज़े की लगती है। तो आज की रेसिपी आप लोगों को मेरी अच्छी लगी दोस्तों, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आप अपने बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में, लंच में, ब्रेकफास्ट में, स्नैक्स में दे सकते हो और या तो बड़ों को भी दे सकते हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसके ऊपर मैंने थोड़े रोज़ से इसे डेकोरेट कर दिया ताकि इसकी खूबसूरती और भी बढ़ जाए। और जब मैं इसे सजा रही थी तो मुझे एकदम खाने का दिल नहीं कर रहा था, बस इसे देखने का ही दिल कर रहा था दोस्तों। तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और यूनिक रेसिपी आप लोगों के लिए लाई हूँ। तो आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी है, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मिलती हूँ अब नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए टेक केयर, खुदा हाफिज़।